आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं about genetic drift. Genetic drift को हम सीवॉल राइट इफेक्ट भी बोलते हैं। सो genetic drift में क्या होता है, random changes in the allelic frequency. Random changes होते हैं अलील की फ्रिक्वेंसी के अंदर। नाउ अब ये स्मॉल पॉपुलेशन के अंदर होता है, रैंडम होता है, डायरेक्शनलेस है, अलीलिक फ्रिक्वेंसी यहाँ पर चेंज होती है। सो genetic drift में क्या होता है कि जो ओरिजिनल पॉपुलेशन है, मतलब यहाँ पे देखो रेड कलर के हैं individuals, blue colour, blue colour की कुछ है एंड ब्लैक कलर के कुछ इंडिविजुअल्स हैं, ठीक है। मान लीजिए ये चींटियाँ हैं, ठीक है, रेड कलर की, ब्लू कलर की और ब्लैक कलर की चींटियाँ हैं या फिर बीटल्स हैं, कुछ भी हैं। तो एक एलिफेंट आता है एंड वो रैंडमली किसी को भी कुचल देता है। वो ये तो देखेगा नहीं रेड चींटी कौन सी है, ब्लू कौन सी है, ब्लैक कौन सी है। तो वो रैंडमली जब इनके ऊपर से जाएगा तो मान लीजिए कि रेड वाले के ऊपर से चला गया, तो रेड वाली को उसने कुचल दिया, तो लास्ट में हमारे पास क्या बच गई, ब्लैक वाली और ब्लू वाली चींटियाँ बच गई। सो बाय चांस लकीली ये क्या बच गई, ये जो चींटियाँ थी ब्लैक वाली और ब्लू वाली, इनका लक था कि वो बच गई, बाय चांस रैंडमली वो बच गई क्योंकि एलिफेंट ने उनको नहीं कुचला, सो वो बच गई। एंड यही क्या करेंगी आगे जाके इनकी फर्दर पॉपुलेशन बनेगी। सो यहाँ पर नेचुरल सिलेक्शन नहीं हुआ है कि नेचर ने सेलेक्ट किया हुआ है उनको, नहीं। Genetic drift is not the selection, it is driven by chance, by chance जो हुआ है ये इवेंट, और यही जो इनकी पॉपुलेशन है वो आगे जाकर बनेगी। सो अभी हम उसको डिटेल में देखने वाले हैं। It occurs in small population. देखो genetic drift happens to all population, सभी पॉपुलेशन के अंदर होती है, लेकिन उसका जो मेजर इम्पैक्ट है, जो ड्रास्टिक इफेक्ट है, वो हमें स्मॉल पॉपुलेशन में देखने को मिलता है। अब genetic drift किस तरीके से हो सकती है? It occurs by Founders effect and bottleneck effect. अब हम दोनों को बारी-बारी से देखेंगे। सो, सबसे पहले है bottleneck effect. Bottleneck effect क्या कहता है? यहाँ पे देखिए कि हमारे पास एक बॉटल है, ठीक है, उस बॉटल के अंदर ना यहाँ पर रेड कलर की है और, अ, इंडिविजुअल्स ब्लू कलर के हैं और कुछ यहाँ पर ब्लैक कलर के हैं, कुछ यहाँ पे क्या है ब्लैक कलर के हैं। तो there are three यहाँ पर क्या है, तीन हमारे पास जीनोटाइप है, ब्लू वाले हैं, ब्लैक वाले हैं, रेड वाले हैं। तो ये हमारे पास ओरिजिनल पॉपुलेशन थी। अब क्या हुआ, कोई अनफेवरेबल कंडीशन आई, जैसे कोई नेचुरल कैलामिटी आ गई, बाढ़ आ गई, या फिर ड्रॉट आ गया, हरिकेन्स, टॉर्नेडो, फायर, अर्थक्वेक की वजह से कुछ जो इसमें से इंडिविजुअल्स थे वो मर गए। जो ब्लू वाले थे वो मर गए एंड बच्चे कौन से, रेड वाले और ब्लैक वाले, रेड वाले और ब्लैक वाले बचे। तो यहाँ पर ये क्या है, बॉटल की नेक क्या है, अनफेवरेबल कंडीशंस। यहाँ पे ये नॉर्मल कंडीशंस में क्या थी, तीनों हमारे पास तीन जीनोटाइप्स थे, ब्लू वाले भी थे, ब्लैक भी थे, रेड भी थे। लेकिन जब अनफेवरेबल कंडीशंस आई तो उसमें क्या हुआ, जो ब्लू वाले हैं वो मर गए। तो अब जो बाकी यहाँ पर बचे सर्वाइविंग पॉपुलेशन हमारे पास किसकी बची, कुछ रेड वाले और कुछ ब्लैक वाले। तो जो स्पीशीज़, जो ऑर्गेनिज्म ये निकले हैं बॉटल में से, जो सर्वाइविंग पॉपुलेशन है वो अपनी पॉपुलेशन फिर बना लेगी। इनका फर्दर क्या होगा, अपनी पॉपुलेशन बनेगी एंड पूरा जो जेनेटिक फ्रिक्वेंसी है वो क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। मान लीजिए यहाँ पर जो हमारी बॉटल के अंदर थी, ब्लू वाले का था capital A small A, red वाले का था capital A capital A, black वाले का था स्मॉल ए स्मॉल ए। तो अब ब्लू वाली तो बिल्कुल ही मर गई, मतलब ये वाला जो कैपिटल ए स्मॉल ए था वो तो अब बिल्कुल ही क्या हो गया, ख़त्म हो गया। सो, इस तरीके से अब हमारी जो जेनेटिक फ्रिक्वेंसी है वो कम्प्लीटली चेंज हो जाएगी। So sudden changes in the environment drastically reduces the population size because of the natural disaster, hunting की वजह से। एंड एट द एंड आपको क्या मिल रहा है यहाँ पर, दो जीनोटाइप मिल रहे हैं। सो, जैसे कि आप इस डायग्राम के अंदर भी देख सकते हैं, हमारे पास में पेरेंट जो पॉपुलेशन थी, पहले जो ओरिजिनल पॉपुलेशन थी उसमें येलो बॉल्स ज़्यादा थी, ब्लू बॉल्स क्या थी, कम थी। मतलब जो ब्लू इंडिविजुअल्स थे वो कम थे, जो येलो वाले हैं वो ज़्यादा थे। अब क्या हुआ, कुछ ऐसा नेचुरल कैलामिटी आया, कुछ ड्रॉट या अर्थक्वेक या हरिकेन्स, टोर्नेडो, फायर, अर्थक्वेक, कुछ भी ऐसा आया जिसकी वजह से क्या हुआ कि जो येलो वाली है उनकी पॉपुलेशन बहुत कम हो गई, बहुत कम बच गए वो, क्योंकि वो काफ़ी सारे मर गए। सो सर्वाइविंग इंडिविजुअल्स में से आपको दिख रहा है कि जो ब्लू वाले हैं वो ज़्यादा है। तो अब वही जो अब बचे हैं, जो इंडिविजुअल्स बचे हैं वही रिप्रोड्यूस करेंगे एंड उनकी पॉपुलेशन बन जाएगी। सो अब आप नेक्स्ट जनरेशन में देखिए कि जो ब्लू वाले हैं, blue individuals are more, blue individuals are more.
अब इसका एग्जाम्पल है northern elephant seals. Northern elephant seals. So original population देखिए यहाँ पर, ओरिजिनल जो अलीलिक फ्रीक्वेंसी देखिए, वाइट कलर के भी है, ब्राउन के भी है, ब्लैक के भी है, ग्रे के भी है, तो मिक्स यहाँ पर सील्स थे पहले, 1800 के आसपास की बात है। उसके बाद में क्या हुआ, हंटिंग हुई। Hunting in the late 1800 greatly reduce the population size. अब इनका जो एलिफेंट सील्स जो थे, इनका पॉपुलेशन साइज़ क्या हो गया, कम हो गया ड्यू टू हंटिंग। सो अब यहाँ पर बहुत कम इंडिविजुअल्स बच गए। अब जो बचे हैं ब्राउन वाले और वाइट वाला बचा है, तो अब यही जो है रिप्रोड्यूस करेंगे एंड आपको नेक्स्ट जनरेशन में क्या मिलेंगे, इन्हीं का सारे इंडिविजुअल्स मिलेंगे, ब्राउन वाले और वाइट वाले। So surviving population, they had different allelic frequency and very little genetic diversity. This different allele frequency is reflected in today's population. So अब यहाँ पे आप एंड में देख रहे हैं कि जो इंडिविजुअल्स बचे थे हंटिंग के बाद में, जो बचे थे उन्होंने ही अपनी पॉपुलेशन बना ली है। तो पूरा जो जेनेटिक फ्रीक्वेंसी है वो यहाँ पर चेंज हो चुका है। नेक्स्ट है Founder's Effect. Founder's Effect भी क्या कहता है, there is change in the allelic frequency when a new population develop by few members of original large population. अब आप यहाँ पे देखिए लार्ज पॉपुलेशन थी, उसमें रेड वाले हैं, ब्लू वाले कुछ इंडिविजुअल्स थे, कुछ ग्रे थे, कुछ ब्लैक थे। उसमें से कुछ जो स्मॉल पार्ट ऑफ जो इंडिविजुअल्स हैं वो किसी नई जगह पर जाकर के सेटल हो गए एंड वहाँ पर उन्होंने अपनी पॉपुलेशन बना ली। तो जो यहाँ पे देखिए आप, ये जो छोटे से पार्ट है पॉपुलेशन का, वो उठ करके किसी नई जगह पर चला गया, किसी और आइलैंड पे चले गए या किसी और प्लेस पे चले गए एंड वहाँ पर जाके इन्होंने अपनी पॉपुलेशन बना ली। अब इनको जो ये यहाँ से उठ के गए हैं, इन्हीं को हम क्या बोलते हैं, फाउंडर्स पॉपुलेशन। इन्हीं को क्या बोलते हैं, फाउंडर्स पॉपुलेशन, फाउंडर्स बोलते हैं इनको, which gave rise to the new population. So founders effect is a type of genetic drift that involve small group of organisms separating from a large population and forming a small new colonies. जैसे इनिशियल पॉपुलेशन में आपको ऑरेंज और रेड कलर की बीटल्स दिख रही हैं, तो वो किसी और जगह पर उसमें से थोड़ा सा जो पॉपुलेशन का पार्ट है, थोड़े से जो ऑर्गेनिजम्स हैं, वो किसी और जगह पर जाके सेटल हो गए, कहीं और चले गए एंड उन्होंने अपनी नई पॉपुलेशन बना ली। एंड अब इस पॉपुलेशन में क्या होगा, लेस जेनेटिक वेरिएशन होगी, क्योंकि मान लीजिए कि जो रेड वाले थे उनका जो अलील्स थे वो थे कैपिटल बी कैपिटल बी, जो ऑरेंज वाले थे वो थे स्मॉल बी स्मॉल बी। तो अब जो नई पॉपुलेशन है उसमें तो खाली रेड वाले ही हैं, तो वहाँ पे तो क्या है, खाली कैपिटल बी कैपिटल बी ही है।
सो बाय चांस यहाँ पे क्या हो रहा है, allelic frequency in the small colony will differ to the ones in the original population and due to this genetic variation is limited. क्योंकि जो ओरिजिनल वाली है वहाँ पे तो क्या है, कैपिटल बी कैपिटल बी भी है, स्मॉल बी स्मॉल बी भी है, लेकिन अब यहाँ पर क्या होगा, लेस जेनेटिक वेरिएशन होगी नई पॉपुलेशन के अंदर। सो, एक और एग्जाम्पल ले सकते हैं, जैसे ये आइलैंड नंबर वन है जहाँ पे कि आपको ब्लैक कलर की बर्ड्स ज़्यादा दिख रही है। सो, इस आइलैंड में क्या है, ब्लैक वाली बर्ड्स ज़्यादा है। ब्लैक वाली बर्ड्स को आप ले लो capital B capital B, green वाली जो बर्ड्स हैं वो स्मॉल बी स्मॉल बी, ठीक। सो, अब यहाँ पर मान लीजिए कि जो एलीलिक फ्रिक्वेंसी है B is to small B small B, वो क्या है, फोर्टीन इज टू सिक्स, मतलब जो कैपिटल बी है वो ज़्यादा है। देखो जो ब्लैक वाली है उसका क्या है, कैपिटल बी कैपिटल बी, जो ग्रीन वाली है उसका आप ले लीजिए स्मॉल बी स्मॉल बी। अब यहाँ पर आपको सेवन बर्ड्स दिख रही हैं ब्लैक कलर की, तो सेवन इंटू टू कितना हो गया, फोर्टीन। हमारे पास बी अलील है और ग्रीन वाली कितनी है, तीन। जो ग्रीन वाली बर्ड्स हैं वो तीन हैं, यानी कि जो स्मॉल बी स्मॉल बी है वो हमारे पास में तीन बर्ड्स का है। तो अगर हम स्मॉल बी की बात करें तो तीन बर्ड्स के पास में है, तो ये अलील कितना हो जाएगा, three into two which is six. So कितना रेशो आया, फोर्टीन इज टू सिक्स। अब क्या हुआ, इसमें से स्मॉल पॉपुलेशन जो है वो कहाँ चली गई, उड़ करके किसी और आइलैंड पे चली गई। हो सकता है हवा की वजह से या कोई और रीजंस की वजह से वो उड़ करके किसी और नए आइलैंड पे जा कर के चली गई। तो अब ये जो छोटी सी पॉपुलेशन गई है जिसमें कि हमारे पास, इसको हम क्या बोलेंगे, फाउंडर पॉपुलेशन बोलेंगे। इसको हम क्या बोलेंगे, फाउंडर पॉपुलेशन बोलेंगे। अब ये किसी और आइलैंड पे चली गई एंड वहाँ पे इन्होंने अपनी पॉपुलेशन बना ली। सो अब सेकेंड आइलैंड पे देखें, आपको ग्रीन वाली बर्ड्स ज़्यादा दिखेंगी और ब्लैक वाली बर्ड्स कम हैं। सो आफ्टर फ्यू ईयर्स नई पॉपुलेशन यहाँ पर बन चुकी है। अब यहाँ पे जो अलील का फ्रीक्वेंसी है वो चेंज्ड है, क्योंकि अब यहाँ पर जो ब्लैक वाली बर्ड्स थी जिनका कैपिटल बी कैपिटल बी था वो तो क्या बची हैं, दो ही बची हैं, यहाँ पर दो ही हैं। तो रेशो अगर हम देखें capital B is to small B का, तो वो क्या आ जाएगा, four is to sixteen, four is to sixteen. So अब यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जो रेशो है वो, जो अलीलिक फ्रीक्वेंसी है वो यहाँ पर चेंज हुई है, there is change in the allelic frequency. And इसी को हम क्या बोलेंगे, फाउंडर्स इफेक्ट बोलेंगे, क्योंकि फाउंडर पॉपुलेशन, थोड़े से जो पॉपुलेशन थी उन्होंने क्या किया है, किसी और जगह पर चले गए and it gave rise to the new population.
So that's all for today. If you like the video, do share it with your friends and subscribe to the channel for more updates. Thank you and have a great day.